दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Joseph Addison का एक essay Sir Roger at Church. इस ऐसे को द स्पेक्टेटर में पब्लिश करवाया गया था। इस ऐसे में Joseph Addison हमको बताने की कोशिश करते हैं संडे की इंपॉर्टेंस को। इस ऐसे में Sir Roger नाम का एक आदमी है जिसे संडेज बहुत पसंद है, क्योंकि संडेज के दिन उसे चर्चमैन बनने का मौका मिलता है। आप जानते होंगे क्रिश्चियन लोग संडे के दिन चर्च में मिलते हैं। चर्च जाना हर संडे का नियम होता है उनका, और हफ्ते में छह दिन काम करने के बाद ये एक छुट्टी आती है जब लोगों को आराम मिलता है। एडिसन एक गांव की बात करते हैं, उस गांव का भी सेम नियम है। गांव वाले संडे के दिन चर्च में दूसरे गांव वालों से मिलते हैं। वो उनके पड़ोसी, उनके रिलेशन में होते हैं। अच्छे अच्छे कपड़े पहनकर खुश मिजाज मूड में सब लोग एक दूसरे को ग्रीट करते हैं। अलग अलग टॉपिक्स पर, अलग अलग सब्जेक्ट्स पर बातें होती है। लोग दूसरे के मैटर में इतना इंटरेस्ट लेते हैं जबकि उनका पर्सनल मैटर नहीं होता, तब भी आपस में बातें करते हैं। जो कुछ भी चर्च का क्लर्जी बोलता है उसे सब लोग बड़े ध्यान से सुनते हैं और उसे सुनने के बाद सब लोग आपस में एक साथ एक आवाज में भजन गाते हैं। ये चीज़ें हमारे राइटर Joseph Addison बोलते हैं कि ये चीज़ें कल्चर को बचाए रखने के लिए बड़ी ज़रूरी है। और इसके अलावा एक और वजह है कि संडे इंपॉर्टेंट क्यों है। पूरे हफ्ते आदमी गधे की तरह मेहनत करता है तो उसका हार्ट जो है अनक्लीन हो जाता है, वो सही चीज़ों को ढंग से समझ नहीं पाता। संडे उसकी सोच में से इसी गंद को बाहर निकालने का काम करता है, उसको रिफ्रेश करने का काम करता है। पूरे हफ्ते जब इंसान काम ही काम करता रहता है तो उसे सोचने तक का वक्त नहीं मिलता कि वो ऐसा क्यों कर रहा है। नेचुरली सोचने का वक्त नहीं मिल पाता, तो वो सेल्फिश हो जाता है, थक जाता है, रफ मैनर्ड हो जाता है। और संडे उसे हेल्प करता है इन सब चीज़ों से बाहर आने में। एक क्लर्जीमैन उसको जो एडवाइसेस देता है उन सबको सुनकर वो अच्छा फील करता है। क्लर्जीमैन उन्हें बताता है कि उनकी ड्यूटीज़ क्या है अपनी फैमिली के लिए, सोसाइटी के लिए, रिलीजन के लिए, गॉड के लिए। इन सब चीज़ों से आदमी हो या औरत, सब मोटिवेटेड फील करते हैं। अब ऐसे ही एक चर्चमैन है Sir Roger. वो बड़ा रिलीजियस मैन है, यानी कस्टम्स को लेकर बड़ा कट्टर आदमी है। वो गांव के चर्च में बड़ा इंटरेस्ट लेता है, पूरा ध्यान देता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग चर्च को अटेंड करें। चर्च को भी अंदर से संवारने में उसका बहुत रोल है। ब्यूटीफुल बना के रखा है उसने चर्च, अलग अलग टाइप से डेकोरेशन करके, और बाइबल की बहुत सारी खूबसूरत और सिग्निफिकेंट लाइनें उसने सेलेक्ट करके चर्च की दीवारों पर लिखवा रखी है। ये बहुत पैसे वाला आदमी था, इसने बहुत खर्चा किया चर्च के ऊपर। जब इसने नोट किया कि गांव के लोग रेगुलरली चर्च नहीं जाते तो इसने सीरियसली उनको एनकरेज किया कि लोग चर्च आए, रेगुलर बेसिस पर आए, और हर इंसान के पास अपनी एक कॉमन प्रेयर बुक होनी चाहिए, लोगों को प्रेयर में इन्वॉल्व होना चाहिए। इवन एक सिंगर था, उसको इसने गाँव के लोगों के पास भेजा कि गाँव के लोगों को गाना सिखाओ ताकि वो प्रेयर में ढंग से गा सके, लोगों से कम से कम प्रेयर करने में तो गलती ना हो। और ये सक्सेसफुल रहा इस टास्क में। उस सिंगर ने अपना काम अच्छे से किया। और हमारे राइटर Joseph Addison कहते हैं कि Sir Roger की ही बदौलत उस गाँव के लोग इतना अच्छा प्रेयर गाने लगे कि आसपास के गाँव में कोई भी नहीं गाता होगा। Sir Roger church के अंदर तो सारे विलेजर्स के मास्टर थे। वो हमेशा ध्यान रखते थे असेंबली का कि हर कोई चर्च के अंदर डिसिप्लिन और गुड डेकोरम को फॉलो करे। और उन्होंने हमेशा ध्यान रखा है कि जब सरमन चल रहा हो तो उस दौरान कोई भी सो ना जाए। हालाँकि ये बात अलग है कि वो कभी-कभार खुद ही सरमन के दौरान सो जाते थे, लेकिन जब भी वो जागते थे तो सबको जगाते थे। वो देखते थे गौर से कि कोई सो तो नहीं रहा। और अगर उन्हें कोई सरमन के दौरान सोता हुआ मिलता तो या तो वो खुद जाते थे या अपने किसी सर्वेंट को भेज देते थे कि जाकर उसे उठाओ। इन सब के अलावा Sir Roger की कुछ ऐसी पर्टिकुलर हैबिट्स भी है जो उनको बाकियों से अलग बनाती है। जैसे कभी-कभी जब सारे लोग भजन गा चुके होते हैं, वो अब भी भजन गा रहे होते हैं, एक मिनट बाद तक भजन गा रहे होते हैं। और कभी-कभी तो अपनी ही प्रार्थना से खुश होकर वो तीन चार बार आमीन बोल देते हैं। और कभी-कभी तो लोग जब अपने घुटने टेके भगवान के सामने प्रार्थना कर रहे होते हैं तो Sir Roger खड़े होकर लोगों की गिनती कर रहे होते हैं कि कहीं कोई कम तो नहीं है, कहीं कोई छुट्टी तो नहीं कर लिया। आखिरी दिन Sir Roger ने एक जॉन मैथ्यू नाम के आदमी को कहा कि तुम प्रार्थना के समय लोगों को डिस्टर्ब मत किया करो। तो ये सब देखकर हम जान सकते हैं कि Sir Roger का बिहेवियर बहुत अलग था। बहुत अजीब टाइप के इंसान थे, लेकिन उनकी अजीब हरकतों को लोग नज़रअंदाज कर देते थे क्योंकि लोग जानते थे कि वो एक अच्छे आदमी हैं, जिम्मेदार आदमी हैं, उनमें बहुत सी खूबियाँ हैं और बहुत सी कमियाँ भी। इन सब का मिक्सचर थे, क्योंकि जब वो इस गाँव में आए थे उस वक्त तक चर्च को इस गाँव में कोई सीरियसली नहीं लेता था। इनके आने के बाद इन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें गाँव वालों को प्रोवाइड करवाई, जैसे बैठने के लिए आसन, पूजा करने के लिए और अपनी पर्सनल प्रेयर बुक। इस चर्च में काफ़ी सारे काम, डेकोरेशन के सारे काम Sir Roger ने अपने पर्सनल मनी से करवाए थे, इसलिए गाँव के सारे लोग Sir Roger का सम्मान करते थे। इसलिए जब प्रेयर भी खत्म हो जाती थी तब भी लोग अपनी जगह से उठने की कोशिश नहीं करते थे, कोई एक इंसान भी घर जाने की कोशिश नहीं करता था जब तक Sir Roger ना कहते। कभी-कभी तो Sir Roger अपनी सीट से उठकर लोगों के पास में आते, उनसे उनकी माँ, परिवार और बाकी जनों की बातें करते। इससे ये साफ जाहिर होता है कि Sir Roger church को लेकर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव थे। वो हर साल चर्च में काम करने वालों की सैलरी बढ़ाते थे। इसका रीज़न ये था कि गांव के नौजवान चर्च की सर्विस में एक्टिव रहे। अब इस गांव के कंपैरिजन में आसपास के गांव में देखें तो लोग चर्च में इंटरेस्ट कम ही लेते हैं। और इसका क्या प्रभाव है? प्रभाव यह है कि लोग आपस में लड़ते रहते हैं, बहुत केओस मचा हुआ है वहाँ पर। हर कोई अपने आप को बेस्ट प्रूव करने में लगा हुआ है। और ज़मींदार और व्यापारी जैसे लोग तो आसपास के गांव में चर्च जाते ही नहीं। और अगर आसपास के गांव में आप देखो तो ज़मींदार और व्यापारी लोग तो चर्च की इंसल्ट करते हैं। अगर ऐसे लोग इंसल्ट करेंगे तो चर्च पे बहुत बुरा असर पड़ेगा, आम लोगों पे बड़ा बुरा असर पड़ेगा, क्योंकि आम लोगों का सहारा होता है चर्च। इससे पूरा गांव नास्तिक बनता है, क्योंकि वो लोग चर्च के लिए फंड नहीं देते और इस वजह से सारी बात आ जाती है चर्च के प्रीस्ट पर। चर्च का प्रीस्ट लड़ता है लैंडलॉर्ड से कि तुम गांव वालों को नास्तिक बना रहे हो, फंड नहीं देते, ये सब चीज़ें, क्योंकि ये बहुत ही कॉमन सी बात है। आम लोग जो होते हैं वो पैसे वालों से बड़ा ज़्यादा प्रभावित रहते हैं, वो जैसा भी करते हैं, पैसे वाले जैसा भी करते हैं, आम लोग उनको फॉलो करते हैं। अगर आम लोगों को ऐसा लगने लगा कि ये अमीर लोग तो चर्च में जाते ही नहीं तो हम क्यों जाएं, तो लोग चर्च जाना बंद कर देंगे, जिसका सोसाइटी पर बड़ा बुरा असर पड़ेगा। इसलिए रिच लोगों को और नोबल लोगों को आपस में हार्मनी बनाकर चलना चाहिए, जिससे सोसाइटी में बैलेंस कायम रहे। और यहीं पर हमारा ऐसे ख़त्म होता है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।